Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों आज चाहे स्टॉक मार्केट की बात करें या फिर crypto market की बात करें, भैया दोनों एक अलग रैली लेके चल रहे हैं। दोनों को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है कि मार्केट कितना हीटेड अप है, बट भैया दोनों को सिर्फ एक चीज पता है कि रैली अब जो है वो ऊपर की तरफ होनी चाहिए। ओके, तुम देख सकते हो स्टॉक मार्केट ने भी 250 पॉइंट्स गेन किए हैं और crypto market तो भैया हम लोग डेढ़ ट्रिलियन डॉलर्स के पास है, जो बहुत बहुत अच्छी बात है। ओके, अब ये बातें तो अच्छी है, लेकिन यार एक चीज जो यहाँ देखने वाली है ना, देखने वाली भी और डरने वाली भी। ओके, मतलब मुझे ये बुरी न्यूज से वीडियो स्टार्ट नहीं करनी, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है और मेक श्योर ये चीज देखो। अब ये जो है ये BITCOIN का चार्ट है डेली टाइम फ्रेम के ऊपर। ओके, तुमने ये BITCOIN का हाई देख लिया, तुमने ये BITCOIN का हाई देख लिया, ये प्राइस के ऊपर है। यही अगर अब मैं आरएसआई की बात करता हूं तो वो क्लियरली मुझे बता रहा है कि भैया यहाँ पे एक बेरिश Divergence है और प्राइस जो है वो नीचे गिरेगा। ओके, बहुत सिंपल सी बात है। अब इसके अलावा दूसरी चीज जो हमें बता रही है कि प्राइस नीचे की तरफ गिरेगा वो है भैया ये हमारा फ्यूचर्स का गैप। तुम देख सकते हो ये गैप अभी दोनों के दोनों गैप्स जो है वो यहाँ ओपन पड़े हैं और क्लोज नहीं हुए हैं। ओके, सो यहाँ पे बिल्कुल एक्सट्रीमली बुलिश होकर ट्रेड मत लेना। बड़ी सिंपल सी बात है, तुम्हें देखो तुम्हारे इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को हाथ नहीं लगाना है, मैं बार बार वही कह रहा हूँ। ओके, और एक चीज और ना मेरे दोस्तों, जो मैंने इस पूरे बेयर मार्केट से सीखी है या फिर अभी तक जो मेरे 2-4 साल के crypto एक्सपीरियंस से मैंने सीखी है, मतलब बीच में ब्रेक भी लिया आई नो, ओके, बट जो मैंने सीखा है, पहले किसी पे भी यकीन मत करो कि किसको पता है बॉटम कहाँ है, किसको पता है टॉप कहाँ है, कभी किसी पे भी यकीन मत करो। तुम्हें याद होगा जब हम लोगों ने वीडियो स्टार्ट की थी तब मैंने बोला था कि यार तीस हजार डॉलर जो है वो भैया BITCOIN का बॉटम है, यहाँ से हम लोग रिवर्स होंगे। नहीं हुए, हम लोग बीस हजार पे आए, मुझे लगा अब BITCOIN का बॉटम है, हम लोग वहां भी नहीं रुके, हम लोग सोलह हजार पे गए। ओके, बट हम लोग हमारी गलतियां मानते हैं। बट मैंने देखा बहुत से जब जिन लोगों को मैं फॉलो करता था कभी यूट्यूब पे, अभी तो चलो भैया मैंने छोड़ ही दिया, लेकिन जिन लोगों को मैं फॉलो करता था वो कभी ये नहीं बताएंगे कि हमने यहाँ गलत बोला था, वो हमेशा यही बताएंगे देखा मैंने तुम्हें सही बोला था। सो अगर तुम कहीं पे भी ऐसा किसी पे विश्वास करते हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ मुझ पे करो, लेकिन किसी पे भी करते हो तो मैं कहूंगा कि बिल्कुल मत करो। इन्वेस्टिंग और trading दोनों का एक बहुत सिंपल सा फंडा है जो मुझे समझ में आया। ओके, जब तुम्हें लग रहा है कि चीज बहुत महंगी है, सिंपल सा फंडा यार, चीज बहुत महंगी है, तुमने देखा BITCOIN चार हजार डॉलर्स पे गिरा, चार हजार से वो सत्तर हजार डॉलर्स तक गया सिर्फ I think महज एक डेढ़ साल में। ओके, अब इसमें ये बताना, ये मैंने भी गलती की, बट तुम लोग भी अगर देखो तो इसमें ये बताना कि यार सिर्फ और सिर्फ 600 दिन में या फिर एक डेढ़ साल दो साल के गैप में अगर कोई चीज इतने गुना बढ़ रही है, इसका बहुत सिंपल सा मतलब है कि वो बहुत ज्यादा हाइप्ड अप है, राइट। हम लोग कितना ऑलमोस्ट 15 गुना गए, 15x, तो क्लियर कट साइन था ये बहुत हाइप्ड अप है, प्रॉफिट्स लो, ओके। वैसे ही जब हम लोगों ने देखा कि एक साल के अंदर वही चीज जो 15 गुना गई थी यार वो वापस जो है वो 80% नीचे आ गई, उसका क्या मतलब है कि वो चीज बहुत ज्यादा ओवरसोल्ड है, बाय करो, ओके। तुम्हें कोई नहीं बता सकता एग्जैक्ट टॉप कहाँ है, तुम्हें कोई नहीं बता सकता एग्जैक्ट बॉटम कहाँ है। अभी भी अगर मैं बहुत से लोगों को, को सुनूं ना या फिर न्यूज पे जाके देखूं, बहुत से लोग मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि ये रैली जेन्युइन है, ओके। उन लोगों का कहना है BITCOIN भी यहाँ से बुरी तरह नीचे गिरेगा, स्टॉक मार्केट की भी धज्जियां उड़ेंगी, इतनी धज्जियां उड़ेंगी कि हम लोग कोविड के लो से भी नीचे जाएंगे, ओके। अब ये सुन के अगर मैं नया, अ, एक इन्वेस्टर या ट्रेडर होता, मैं क्या कहता, भैया गिरने दे। 2020 में मैंने ये किया है, मैंने ड-, बहुत मतलब भर भर के पैसा रखा था, मार्केट गिरा, मैंने कहा यार कोविड आया, मार्केट गिरा, मार्केट रिकवर हो ही नहीं सकता। हुआ क्या, पैसा प्रिंट, मार्केट रिकवर क्या भैया धमाके कर गया चारों तरफ, राइट। शुक्र है मैंने crypto में पैसा डाला थोड़ा बहुत, <laughs> ओके, बट मैंने स्टॉक मार्केट में नहीं डाला। बट तुम देख सकते हो कितने धमाके हम लोगों ने देखे यार उस टाइम पे भी। और आज भी वही हो रहा है। अगर कोई चीज ऑलरेडी, चलो ये तो crypto है ना, हम लोग बात करते हैं ये स्टॉक की। अब ये दुनिया की सबसे बड़ी वेबसाइट या सबसे बड़ी कंपनी है, सबसे बड़ी कंपनी, राइट। आज की डेट में भी अगर मैं तुम्हें पूछूं कि भैया कोई सामान मंगवा दोगे मुझे ऑनलाइन, तो तुम सबसे पहले बोलते हो कि भैया अमेज़न से बाय कर लो। 60% ये डाउन है। लोगों का मानना है ये बिल्कुल, अ, अभी भी डाउन नहीं है, ये यहाँ से और बहुत नीचे गिरेगा और कोविड के लोज भी ब्रेक कर देगा। बट क्या वो सेंस बनता है कि उतना वेट करो? नहीं, मुझे पता है ये चीज मुझे ऑलरेडी 60% सस्ती मिल रही है, बाय करो, एक्यूमुलेट करो, इसीलिए हम लोग डीसीए करते हैं, ओके। लेकिन जब टाइम अच्छा होता है, क्योंकि मैं तुम्हें देखो बार बार ये भी बोल रहा हूँ, BITCOIN तेईस हजार डॉलर्स पे है, हम लोग शायद साढ़े तेईस तक भी जाके आए, हम लोगों ने अब बेरिश Divergence भी देखी है। तो तुमने जिन altcoins में पैसा बनाया है उसमें से थोड़े प्रॉफिट्स लो। अगर ये वापस गैप फिल करने जाता है, ये वापस 200 डे मूविंग एवरेज को टेस्ट करने जाता है, तुम वो पैसे को यूज कर सकोगे, राइट। अगर तुम्हारा मतलब एक साइड हसल है, तुम्हें पता है मेरी यार डेली की सैलरी आनी, मुझे पता है मैं यहाँ से पार्ट टाइम करके इतना पैसा बना लूंगा, तो मत प्रॉफिट्स लो, क्योंकि अभी हम लोगों ने कुछ भी नहीं छुआ है। अगर मैं लॉन्ग टर्म पे देखूं तो BITCOIN ने हल्का सा यार अभी छींक भी नहीं मारी है, मतलब अगर सीधा सा बोलूं तो अपने पास अभी बहुत स्पेस है जाने की। बट अगर तुम्हें पता है कि तुमने मुश्किल से डीसीए किया था, तो मैं कहूंगा प्रॉफिट्स लो, साइड पे रखो, वो मौका मिलेगा दोबारा।
नहीं मिला तो तुमने एनीवेज ऑलरेडी बहुत बाय करके रखा तो तुम्हारी गाड़ी छूट नहीं रही है। ओके, तो दो चीजें, जब चीजें सस्ती और महँगी हो उस हिसाब से उसको बेचो और खरीदो। मैं डेफिनेटली तुम्हें गाइड करता रहूँगा, मैं कहीं गलत हूं तो तुम लोग भी मुझे गाइड करो। बट अगर कोई हीरो ये बोलता है कि मैंने ही बोला था, भैया मैंने देखा लोगों ने ट्विटर के ऊपर ट्वीट्स डाल के डिलीट कर दिए, <laughs> मतलब कि उनकी गलती कोई पकड़ ना सके तो वो लोग ट्वीट्स डिलीट कर देते कि हमने तो कभी बोला ही नहीं। सो बिल्कुल ऐसे लोगों से बचो। ओके, अब वापस चलते हैं हम लोग हमारे चार्ट पे। बेरिश Divergence है, प्राइस गिरेगा। और ये भी मैंने देखा है, मैं जब, अ, वीडियोस देखता था ना, मैं भाई तू मुझे सीधा सीधा बता होने क्या वाला है, टाइम पास मत कर, बढ़ेगा गिरेगा वो क्लियर कर। ओके, सो इसीलिए मैं भी वही कोशिश करता हूँ कि यार जो मुझे चाहिए था लोगों से वही मैं तुम लोगों को दे सकूँ। ओके, और तुम लोगों के साथ सीखूं, यही मेरा मेन गोल है। ओके, और उसके बाद अगर अभी हम लोगों ने टेक्निकली देखा, मैंने आपको बोला बेरिश Divergence है तो डेफिनेटली BITCOIN थोड़ा गिरेगा। उसके बाद हम लोग जो है वो चौबीस पच्चीस हजार डॉलर्स को टेस्ट करने जाएँगे। क्यों? क्योंकि वो एस एम ए 200 है और वहाँ से हम लोग बहुत बुरी तरह से पेट के नीचे गिरेंगे। ओके, उस रेजिस्टेंस को ब्रेक करना बहुत बहुत डिफिकल्ट काम है। सो इतनी जल्दी वो ब्रेक नहीं होगी। सो बिल्कुल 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 ग्रीड नहीं। ओके, इसके बाद अगर हम लोग न्यूज देखें तो Coinbase जो है वो भैया ब्राजील और अर्जेंटीना को बोल रहा है कि BITCOIN को लीगल टेंडर बना दो। <laughs> ओके, बहुत बहुत शुक्रिया भाई ये सलाह देने के लिए। ओके, उसके बाद हम लोग देखें तो BITCOIN तेईस हजार डॉलर्स पे है, लोग बेचना ही नहीं चाह रहे हैं, होल्डर्स अभी भी होल्ड करके बैठे हैं। मतलब ये बहुत सिंपल सा फंडा है, मैं अभी वही कह रहा हूँ, मेरा जो लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है मैं उसको क्यों छेड़ू, राइट? ये एक वन एक्स टू एक्स के लिए क्यों छेड़ू जब मुझे पता है BITCOIN पंद्रह एक्स मारा है, राइट? अब पंद्रह नहीं साढ़े सात एक्स भी मारे तो मैं ये वन एक्स पे प्रॉफिट्स क्यों लूं? लेकिन वो मेरा लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है। जो ट्रेडिंग पोर्टफोलियो है मैं भैया उसमें प्रॉफिट्स बना के अभी साइड पे बैठा हूँ, मैं उसको उंगली नहीं कर रहा हूँ। मैंने जितने ट्रेड्स लिए थे, तुम्हें अगर याद हो तो मैंने पहले भी बोला उसको भैया ऊपर प्रॉफिट्स के पास कर लो, क्योंकि अपने को प्रॉफिट्स नहीं गंवाने हैं। ओके, और बहुत जल्दी वो दिन भी आएँगे जब हम लोग लाइव ट्रेडिंग करने जाएँगे। सो मेक श्योर पैसे रखो साइड पे। ओके, और हम लोग जो लाइव ट्रेडिंग करेंगे वो फ्यूचर्स ट्रेडिंग ही करेंगे, क्योंकि देखो अगर हम लोग एक वीडियो के ऊपर क्विकली ट्रेड लेके क्विकली प्रॉफिट्स लेने वाले हैं तो हमें लेवरेज ट्रेडिंग करना ही है। ओके, सो इसीलिए मेक श्योर पैसा साइड पे रखो, गंवाना मत बिल्कुल भी। कैथी वुड्स ने 500 के जीबीटीसी शेयर्स जो है वो डंप कर दिए हैं और उन्होंने Coinbase बाय किया है। ठीक है, एक ही बात है। अब जीबीटीसी के ऊपर वैसे भी दुख के बादल मंडरा रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को पता है जेनेसिस ने ऑलरेडी बैंक्रप्सी फाइल कर दी, डीसीजी इतना बड़ा होने के बाद भी उसे बचा नहीं सका। सो इन्वेस्टर्स का थोड़ा बहुत विश्वास तो जाता ही है यार। ओके, उसके अलावा BITCOIN जो है अब बोल रहे कि कैपिचुलेशन फेज में से निकला है। अच्छा एक चीज और, ओके, मतलब ये अगेन मैं डराने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, बट BITCOIN को ना डबल बॉटम्स बनाना बहुत अच्छा लगता है, मतलब उसका फेवरेट काम है डबल बॉटम्स बनाना। ये हम लोगों ने कब देखा, 2018, 2020, ओके। उसके पहले अगर हम लोग 2015 देखें तो यहाँ पे भी तुम देख सकते हो ये, ये, ओके। और 2013 अगर मैं देखूँ तो 2013 में चलो इनफैक्ट मुझे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, पर तुम देख सकते हो जहाँ मार्केट मैच्योर हुई है, चाहे वो 2015 में चाहे वो 2018-20 में, हम लोगों ने हमेशा डबल बॉटम बनाया है, ओके। तो जैसा कि मैं तुम्हें बार-बार कहता आया हूँ, अभी मुझे लगता है ये सब चीजें देख के हम लोग जो है ना मैक्स टू मैक्स अगले 2-3 महीने में, ओके, ये भी थोड़ा रिस्की लगता है, बट हो सकता है अगले 2-3 महीने में हम लोग तीस हजार डॉलर्स मारे, बट तीस हजार के बाद तुम वापस से सोलह-सत्रह हजार पे गिरने वाले, ओके। सो मेक श्योर यहाँ प्रॉफिट जो है वो सॉलिड ले लेना, तब तो चाहिए तो हम लोग थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो भी हल्का करेंगे, वो हम लोग वापस बाय करेंगे जब BITCOIN नीचे आएगा, बट फोमो बिल्कुल भी नहीं, ओके। क्योंकि यहाँ से देखो जैसा हम लोगों ने लास्ट टाइम देखा, ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट गया था पॉइंट सेवन एट सिक्स के पास, राइट। और वापस अब अगर हम लोग यहाँ पे भी देखेंगे तो यहाँ पे भी अब मेरा जो पॉइंट सेवन एट सिक्स है वो कुछ है पचास हजार के करीब, ओके। बट पचास हजार बहुत बहुत बुलिश हो जाता है, तो तुम ये पीक के अराउंड पन-, ये पैंतालीस छियालीस हजार के पीक के अराउंड तुम अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो जो है वो भी खाली कर सकते हो, ओके। क्योंकि तब हमें वापस उसे कहाँ पकड़ना है, एस एम ए 200 पे, उसके पहले उसको हाथ नहीं लगाना है, ओके। उसके बाद अगर कैपिचुलेशन से बाहर है वो हम लोगों को समझ में आ रहा है, हम लोग 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर है। ये जो हीट मैप्स है तुम देख सकते हो भैया भर भर के ऑर्डर्स जो है वो ट्वेंटी के के पास है। सो वेल्स यहाँ पे उन्नीस पाँच सौ भी नहीं जाने देना चाहती, ओके। अगेन अच्छी बात है, राइट, बट वही है विक डेफिनेटली मिल जाता है। और हम लोग अगर देखें तो मार्केट जो है एस एंड पी वो रिकवर हो रहा है, जहां मैं वही कह रहा हूँ लोगों की अगर मैं बात सुनूं तो भैया बोल रहे कि मार्केट और बुरी तरह गिरेगा। लोगों भी क्या, मैंने वो कौन है यार, गैरेथ सोलवे, राइट, उनके ट्वीट्स आते रहते हैं या उनके वीडियोस आते रहते हैं, तो कभी मौका मिले तो तुम भी देखो, बंदा जेन्युइन लगता है। लेकिन अब वही उनका कहना है कि भैया मार्केट बहुत बुरी तरह पिटेगा। सो मैं वही कह रहा हूँ, पिटता है तो पिटे, अगर अपनी सैलरी बन रही है, चल रही है, चुपचाप डीसीए करते रहो, ओके। और पिटने के डर से मैं अभी बाय नहीं करूं वो बिल्कुल बेसलेस बात है, ओके। और ये BITCOIN का हैश रेट वो ऑल टाइम हाई पे है, सो माइनर सब वापस है, ओके, सो अच्छी बात है। और derivatives डेटा बता रहा है कि हम लोग और ऊपर जा सकते हैं क्योंकि लॉन्ग्स जो है वो एकदम खाली हुए हैं। हम लोगों ने कल ही जीएमएक्स के ऊपर वो देखा था। अब अगर मैं कॉइन ग्लास के ऊपर देखता हूँ तो यहाँ पे शॉर्ट्स और लॉन्ग्स जो है वो ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी ही है, ओके। सो किसी को भी नहीं पता कि मार्केट किधर जाएगा, बट अगेन मैं वही कह रहा हूँ, एक तो देखो लॉन्ग्स बहुत सारे हो गए। दूसरा, हम लोगों ने ऑलरेडी बेरिश Divergence देखी है, हो सकता है एक और विक ऊपर जहां बाकी के बचे हुए शॉर्ट्स भी निपटा दो और वापस फिर नीचे, ताकि लॉन्ग्स बटोर लो। सो थोड़ा अभी यहाँ पे कॉशियस हो जाना, ओके। इसके अलावा अगेन अगर हम लोग देखें तो बाकी मार्केट बहुत अच्छी है यार, साइडवेज हम लोग है जो बहुत अच्छी बात है, कंसोलिडेट कर रहे हैं। BitCOIN तेईस हजार डॉलर्स के पास है, ethereum सोलह सौ के ऊपर, और बाकी भी अगर तुम देखो तो भाई XRP आज आठ परसेंट ऊपर हुआ है। और अगेन मैं बार बार इसकी बात कर रहा हूँ यार कि एसईसी का केस इसका चल रहा है, सो ये टोकन अभी तो बहुत लंबी छलांग मारेगा, ये रुका हुआ है कब से, ओके। DOGE sideways, Solana sideways, मतलब सब टोकन साइडवेज, ये DOT शुरू हुआ है आठ परसेंट भैया फाइनली, <laughs> ओके। और कल ही हम लोगों ने इसके एक टोकन की बात की है, उस पर भी क्विकली एक अपडेट। क्रस्ट की हम लोगों ने कल बात की थी, मैंने कहा था एक डॉलर पे इसको पकड़ लेना, और तुम यहाँ देख सकते हो हम लोगों ने डेली कैंडल जो है वो ऑलरेडी ऊपर निकाल दी है, और एक डॉलर से हम लोग सीधा अठारह परसेंट ऊपर है, अठारह परसेंट। और कल ये वीडियो बनी है, राइट। जिस जिसने ये वीडियो नहीं देखी मेक श्योर वो वीडियो देखो, और मेरे भाई एक दिन में तुम्हें अठारह परसेंट के प्रॉफिट्स दे दिए इस टोकन ने, ओके। बाकी अगेन जिन लोगों ने बाय नहीं किया वेट करो एक रीटेस्ट का और फिर छलांग मारना, ओके। और Binance के लिए एक बुरी न्यूज जहां पे भैया निकल रहा है कि Binance शायद तो इनसाइड trading कर रहा है, वो टोकन्स लिस्ट होने से पहले बाय करता है। तुम यहाँ देख सकते हो गारी टोकन, चिंगारी टोकन जो है वो लिस्ट होने से कुछ सेकंड्स पहले खरीदा गया और कुछ मिनट्स के बाद उसको डंप कर दिया गया, ओके। और ऐसा बहुत सारे टोकन से हुआ है जिसके सारे ट्रांजैक्शंस दिखाए गए हैं। सो कुछ तो सीन है भैया यहाँ पे, <laughs> ओके। सो इसीलिए थोड़ा कॉशियस। और अब हम लोग बात करते हैं ये balancer टोकन की जो आज का altcoin of the day है। अब ये टोकन का मार्केट रैंक अगर तुम देखोगे तो एक सौ सात, प्राइस जो है वो सिक्स पॉइंट एटी सेवन है, मार्केट कैप बहुत छोटा है, सर्कुलेटिंग सप्लाई ऑलमोस्ट पचास परसेंट बाहर है, मैक्स सप्लाई सिर्फ नाइन्टी सिक्स मिलियन टोकन्स की है, ओके। अब ये टोकन है क्या बेसिकली, ये तुम्हारा, अ, क्या भैया वो ऑटोमेटेड मार्केट मेकर्स है, मतलब कर्व या UNISWAP वैसा ही ये टोकन है, बट ये टोकन उनसे थोड़ा अलग है। क्यों? क्योंकि ये तुमको मौका देता है पिक एंड चूज का, ओके। तुम इनके पास भी पूल्स है, सो अगर तुम इनकी वेबसाइट के ऊपर जाओगे, अरे यार मैंने वेबसाइट बंद कर दी, सो अगर इनकी वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो ये तुम्हें दिखाते हैं कि भैया हमारे पास कुछ ऑलमोस्ट तीन हजार से ज्यादा पूल्स है, ओके। उसमें तुम अपने टोकन्स जो है वो डाल सकते हो और पैसिव इनकम बना सकते हो। तुम देखोगे छत्तीस सौ पूल्स है इनके पास, one point two billion dollars की लिक्विडिटी है, ट्रेडेड वॉल्यूम नाइन्टी सिक्स थ्री सॉरी 963 मिलियन की है। इन्होंने जो है वो प्रॉपर भैया अपना मिसारी ने इनका वो भी बनाया, जैसे हम लोग वो बैलेंस शीट देखते हैं तो वो भी अगर तुम देखोगे तो भैया हर चीज में ये लोग परफेक्ट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर सत्ताईस परसेंट का गेन, ईयर ऑन ईयर 66% का गेन, गेन इनकी इनकम में। ओके, सो टोकन जो है वो अच्छा है, मैटिक के साथ ये मिलके अब काम कर रहा है, पहले सिर्फ ethereum के ऊपर था, तो अगेन टोकन जो है वो डेवलपमेंट्स फुल ऑन कर रहा है। एक चीज सिर्फ जो मुझे खटक रही है वो यही कि यार कम्युनिटी बहुत छोटी है, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कैसे सिर्फ 6000 फॉलोअर्स है इस प्रोजेक्ट के। ओके, सो यहाँ मुझे ये थोड़ा, या शायद हम लोगों ने बैलेंसर लैब्स ओपन किया, सो इसलिए, अरे अगर मैं बैलेंसर टोकन के ऊपर जाता हूँ, हाँ अब थोड़ी कम्युनिटी जेन्युइन लग रही है। ओके, सो तुम देख सकते हो प्रोजेक्ट जो है वो लगातार डेवलपमेंट्स भी कर रहा है। ओके, सो फंडामेंटली ओके, लेकिन आज इसको, अ, Altcoin ऑफ द डे बनाने की वजह है इसके टेक्निकल्स। टेक्निकली अब अगर तुम देखोगे ना तो ये है भैया टेक्निकल। ओके, ये इसका एक बहुत पुराना सपोर्ट रेजिस्टेंस था जो हम लोगों ने ब्रेक किया। ओके, ये टोकन कब आया था? 2020 में, 2022 में एक अच्छी खासी रैली भी देखी अस्सी डॉलर तक। उसके बाद ये टोकन पिटा और बहुत सॉलिड पिटा और चार साढ़े तीन डॉलर्स तक ये टोकन गया है। ओके, वहां से अगर हम लोग देखें तो टोकन ने जो है वो अच्छी खासी रिकवरी भी दिखा दी, ऑलमोस्ट 100% ऑलरेडी रिकवर्ड है। So I don't think so, मैंने तो यहाँ कभी बाय नहीं किया, मुझे नहीं पता आप लोगों ने किया कि नहीं। बट एक चीज जो देखने वाली है कि टोकन जो है भैया वो एक पेनेंट बना रहा है और वो पेनेंट की रेजिस्टेंस के ऊपर है। Okay, almost close to resistance. अब जहां हम लोग देख रहे हैं कि भैया पूरी मार्केट भैया बम के धमाके की तरफ फट रही है, सो ये टोकन क्यों नहीं फटेगा? ये भी डेफिनेटली फटेगा और जैसे ही फट के ये रीटेस्ट करता है मेरे भाई, ये तुम्हारे लिए मौका है, यहाँ बाय कर लो क्योंकि ये टोकन सीधा तुम्हें जाके मिलने वाला है उसके बाद एक ही दिन में। ओके, एक दिन से ज्यादा नहीं, जैसे ही ब्रेकआउट हुआ ये टोकन तुम्हें साढ़े दस डॉलर्स पे मिलने वाला है। ओके, अब तुम बोलोगे यार साढ़े छह सात डॉलर पे है, साढ़े दस, तो ये तो कोई बड़ी गेन नहीं हुई, बट मेरे भाई पचपन परसेंट का गेन एक दिन में। ओके, ये डुएबल है। हाँ जी, अब वो कैसे डुएबल है यहाँ देखो, ये हमारा प्यारा टोकन जो हमेशा से हमारे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का एक हिस्सा रहा है, इस टोकन ने एक दिन में छियालीस से सैंतालीस परसेंट के गेन्स दिए एक दिन में। ओके, तो अगर मैं टोकन को यहाँ से पकड़ू ना और यहाँ से टॉप तुम देखोगे तो अब 57% के गेन्स एक्सी इन्फिनिटी में, जिसका मार्केट कैप एक बिलियन डॉलर्स है, मतलब 500 मिलियन टोकन, सॉरी 500 मिलियन डॉलर्स इस टोकन में आया। और वही अगर तुम बैलेंसर में देखोगे तो 322 मिलियन डॉलर, सिर्फ 322 मिलियन डॉलर्स। इसको डबल भी करना होगा ना तब भी एक्सी में जितना पैसा गया उससे आधा पैसा चाहिए। ओके, सो अगेन फंडामेंटली ठीक है, ओके, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी UNISWAP जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट कर रहे हैं, सो इसको मैं लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल नहीं छेड़ूंगा। बट शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए, क्विक प्रॉफिट्स के लिए ये बहुत अच्छा टोकन है। तुम्हें सिर्फ और सिर्फ वेट करना है कि एक बार ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो, जैसे ही ब्रेक होती है उसके नीचे स्टॉप लॉस रखो और ये तुम्हारा टारगेट रहेगा। लालच बिल्कुल नहीं, क्योंकि BITCOIN जो है वो बुरी हालत में है, बेरिश Divergence इस टोकन पे भी है। बट अगेन अगर ये टोकन एक्सप्लोड होता है तो मेरे भाई आरएसआई ऊपर चला जाएगा, बेरिश Divergence वहीं का वहीं खत्म हो जाएगा, ओके। और अगर ये नहीं जाता तो तुम्हें पता है तुम्हारा बाइंग जोन कहाँ है, ये छह डॉलर्स के पास में। टारगेट स्टिल सेम, प्रॉफिट जो है वो और बढ़ जाएंगे। और यहां से अगर तुम देखते हो तो अगर इस जगह से मैं वापस वही टारगेट लेता हूं तो प्रॉफिट्स अस्सी परसेंट, सिंपल। सो मैं वही कहता हूँ, देखो चीजें जो है वो बहुत सिंपल है और हमें वैसे ही सिंपली उसको ट्रीट करना है। हम लोग ना कभी बार ऐसा भावनाओं में लालची हो जाते हैं, वो कभी मत होना, ओके। और अगेन BITCOIN पे बेरिश Divergence मैं बार बार बोल रहा हूँ, सो थोड़ा कॉशियस यहाँ रहना, ओके। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.